जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। हमारा राष्ट्रीय गान रिटन बाय रविंद्रनाथ टैगोर, एक ऐसे कवि गुरु जिन्होंने literature, song, poet, drama, painting जैसे और भी कई क्षेत्रों में महारत हासिल की। एक ऐसे महान व्यक्ति जिन्होंने एक काम नहीं बल्कि न जाने कितने बेहतरीन काम किए हैं। वह नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम एशियाई और साहित्य में नोबेल गैर यूरोपियन भी थे। जी हाँ, आज हम रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में बात करने वाले हैं। क्या आपको पता है वह दुनिया के अकेले ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी रचनाएँ दो देशों की राष्ट्रीय गान हैं। जी, भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन और बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान आमार सोनार बांग्ला। रविंद्रनाथ ठाकुर का जन्म 7 मई 1861 को कोलकाता के जोड़ासा के ठाकुरवाड़ी में हुआ था। वे देवेंद्रनाथ टैगोर और ममता देवी के सबसे छोटे बेटे थे। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि औपचारिक शिक्षा उनको इतनी नापसंद थी कि कोलकाता के प्रेसिडेंसी कॉलेज ये तो वह एक ही दिन गए थे। कहा जाता है कि जिस समय जिस बाल्यकाल में बालक खेलता है, उस उम्र में रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी पहली कविता लिखी। उस समय उनकी उम्र महज आठ वर्ष थी। वह कभी न रुकने वाली निरंतर कार्य करने पर विश्वास रखते थे। उन्होंने शांति निकेतन को विश्वविद्यालय का दर्जा भी दिलवाया। रविंद्रनाथ टैगोर को अपने जीवन में कई उपलब्धियों या सम्मान से नवाजा गया, परंतु सबसे प्रमुख थी गीतांजलि। 1913 में गीतांजलि के लिए रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत को और बांग्लादेश को उनके सबसे बड़ी अमानती रूप में राष्ट्रीय गान दिया है, जो कि अमरता की निशानी है। हर महत्वपूर्ण अवसर पर राष्ट्रीय गान गाया जाता है, जिसमें भारत का जन गण मन है, वह बांग्लादेश का आमार सोनार बांग्ला है। यही नहीं, रविंद्रनाथ टैगोर ने अपने जीवन में तीन बार अल्बर्ट आइंस्टाइन जैसे महान वैज्ञानिक से मिले, जो रविंद्रनाथ टैगोर जी को रवि टैगोर कहकर पुकारते थे।
एक ऐसा व्यक्तित्व जिसने अपने प्रकाश से सर्वत्र रोशनी फैलाई। भारत के महामूल्य रत्नों में से एक हीरा जिसका तेज चहुदिशा में फैला, जिससे भारतीय संस्कृति का अद्भुत साहित्य, गीत, कथाएँ, उपन्यास, लेख प्राप्त हुए। ऐसे व्यक्ति का निधन 7 अगस्त 1941 को कलकत्ता में हुआ। रविंद्रनाथ टैगोर एक ऐसे व्यक्ति थे जो मरकर भी अमर है। और आप सभी भी जानते हैं हमारे राष्ट्रीय गीत के बारे में और राष्ट्रीय गान के बारे में, तो उनकी याद में एक बार खड़े होकर सबके साथ मिलकर ज़रूर गाइएगा।